मैंने अक्सर ये सोचा कि बीएसपी जैसी पार्टी में आपके इतने लंबे वक्त तक इतनी अहम जगह पर टिके रहने की सीक्रेट क्या है? बाकी लोग आते हैं जाते हैं, विकेट गिरती है, अगर कोई एक विकेट सलामत कदम है तो आप ही की है, इसके पीछे की सीक्रेट क्या है सर?
देखिए, हो सकता है कि हम उन लोगों की तरह बड़े भारी पॉलिटिशियन नहीं हैं, हम एक आम आदमी हैं, एक वकालत करते हुए अपना हम इसमें आ गए हैं और हमको कोई इस तरह की इच्छा बिल्कुल नहीं है कि हम ये बन जाएं, हम वो हो जाएं। हम जहां हैं, जिसने हमको मान सम्मान दिया, हम उसके मान सम्मान के लिए अपना खड़े हुए हैं और लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे। लोग जितनी भी कोशिश करें, तो हमारे साथ में ये नहीं है ना कि हम अपना पर्सनल गेन देखें, हमको क्षणिक पर्सनल गेन देखना है। हम इन सब चीजों पे बिलीव, हम उस खानदान से हैं जहां हमारे ये संस्कार नहीं डाले गए।
जैसे जितिन प्रसाद ने अभी ज्वाइन की बीजेपी कांग्रेस छोड़ के, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि शाहजहांपुर का जो इलाका है उसके इर्द गिर्द वो ब्राह्मणों को बीजेपी से जोड़ दें।
शाहजहांपुर में अभी होके आए परसों। शाहजहांपुर में मैं इसके पहले भी ब्राह्मण समाज लोगों के बीच में गया था, अब की बार गया तो जिस तरह से ब्राह्मण समाज के लोग वहां पर आए थे, हमें मुझे खुद ताजुब हो रहा था कि और वो और आके यही कह रहे थे कि आप जो नाम ले रहे हैं, वो नाम आप जिनका ले रहे हैं उनके बारे में कह रहे थे कि हम लोगों को इतना बड़ा धक्का लगा कि एक मैं दो महीने से कह रहे थे कि मैं पूरे प्रदेश में घूमूंगा, ये सरकार ब्राह्मण विरोधी सरकार है, ये ब्राह्मणों का उत्पीड़न कर रही है, ब्राह्मणों को मार रही है, उनका उनकी हत्याएं हो रही हैं, इनकाउंटर हो रहा है। खुशी दुबे ऐसी साढ़े सोलह साल की बच्ची को एक साल से जेल में बंद कर रखा है, कोई मतलब नहीं है उसको बंद कर रखा है, लेकिन अब मैं उनका विरोध करूंगा। अचानक से आप उन्हीं के पास बैठ जाते हैं, उन्हीं की गोदी में चले जाते हैं। तो ऐसे में कौन सा समाज का व्यक्ति जुड़ेगा? और जितना विरोध मैंने वहां पर देखा समाज के लोगों का, जिस तरीके से वो उमड़ के आए थे, उससे साफ जाहिर हो रहा था ये।
आज तक के लखनऊ के ब्यूरो चीफ है कुमार अभिषेक मिश्रा जी, आपसे सवाल करना चाहते हैं।
मेरा सवाल है सर आपसे कि विरासत कौन संभालेगा बसपा का? कहा यह जा रहा है कि आकाश जो कि उनके भतीजे हैं वो लीडरशिप लेंगे, वो चुनाव प्रचार वो भी दूसरे नंबर की कमान संभालेंगे। इसमें कितनी सच्चाई है और चंद्रशेखर रावण कितने बड़े बड़े आपके लिए चुनौती होंगे?
देखिए, जहां वो रावण का नाम ले रहे हैं तो रावण का नाम आप जानते हैं, जब रावण का नाम लिया जाता है तो उसमें क्या रिएक्शन होता है। तो रावण जो है वो कभी भी कोई चैलेंज नहीं हो सकते। वो रावण कभी चैलेंज नहीं रहे, कि युगों युगों से नहीं रहे, तो अब कहां से रावण चैलेंज में आ जाएंगे। और दूसरी बात रही आकाश आनंद जी की। आकाश आनंद जी पूरा उस समय यूथ जो है वो आकाश आनंद जी के साथ में जुड़ा हुआ है। वो रोज मीटिंग, इस समय भी उनकी मीटिंग चल रही है, वो हमारी पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं। और यहाँ विरासत नहीं तय हो रही, यहाँ पर जो है पार्टी को मजबूत करने के लिए नौजवान लोग, यंगस्टर्स और बड़े लोग, बुजुर्ग लोग, हर कोई इकट्ठा होकर के अपनी पूरी शक्ति के साथ में लगा हुआ है और आगे बढ़ाने का काम कर रहा है।
अंजना आपसे सवाल करना चाहती है। अंजना।
सर 2007 में 206 सीटें, लेकिन वहां से आज के जब 2022 की आप सोचते हैं, दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है। इसीलिए मेरा आपसे सवाल है कि आप तो आए इस मंच पर, बहुत स्वागत आपका। क्या मायावती जी एक इंटरव्यू देंगी? क्योंकि वो जब सीधे संवाद करेंगी, वो बताएं कि पार्टी नेतृत्व और नेत्री के तौर पर वो क्या सोचती हैं, और आज तक पर देंगी तो देंगी तो पूरा उत्तर प्रदेश सुनेगा।
देखिए, आप इंतजार करिए, आज हम आपके बीच में आए आई गए हैं तो इसका भी इंतजार करिए और आपकी बात मैं ज़रूर उन तक पहुंचा दूंगा कि आपकी ये जो इच्छा जाहिर की मैं ज़रूर पहुंचा दूंगा। और मैं ये भी अनुरोध करूंगा कि जब वो आज तक के साथ में वार्ता करें तो आपको ज़रूर उसमें बुलाएं, आपके साथ में बात करें, मैं आपकी बात को पहुंचा दूंगा, इसमें आप निश्चिंत रहिए।